नमस्कार दोस्तों, मैं सुमित मिश्रा स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सभी का MJT education में। जैसा कि आप लोगों ने अभी तक तो सुन ही लिया होगा कि क्वीन एलिजाबेथ द्वितीय का निधन हो चुका है। आज की इस वीडियो में हम लोग समझेंगे क्वीन एलिजाबेथ द्वितीय के निधन के बाद ब्रिटेन के अगले किंग कौन होंगे और साथ ही साथ नए राजा बनने के बाद मुद्रा, राष्ट्रगान समेत बहुत सारी चीजें चेंज होने वाली हैं, इनके बारे में जानेंगे। एक कोई ब्रिटेन का राजा हो या महारानी हो, उसके अंतर्गत कितने देशों की सत्ता रहती है, इसको भी हम लोग जानेंगे। साथ ही साथ जो ये क्वीन एलिजाबेथ द्वितीय थी, इनकी फैमिली कैसे थी, इनका फैमिली स्ट्रक्चर कैसा है, आगे आने वाले टाइम पर कौन-कौन राजा बनेंगे, कौन-कौन किंग बनेंगे और क्वीन बनेंगी, इनके बारे में भी हम लोग समझेंगे। तो वीडियो बहुत ज्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाली है, बहुत ज्यादा डिटेल के साथ होने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, क्वीन एलिजाबेथ द्वितीय ये उन्नीस सौ बावन में, 1952 में पहली बार ये क्वीन बनी। उन्नीस सौ बावन में क्वीन बनने के बाद 70 वर्षों तक इन्होंने शासन किया और 70 वर्षों तक शासन इनका इतना लंबा रहा कि यूके ब्रिटेन के इतिहास में तो सबसे लंबा कार्यकाल रहा ही रहा, दुनिया में आज तक अगर देखा जाए तो दूसरा सबसे लार्जेस्ट, सेकंड लार्जेस्ट इनका रहा है टेन्योर, कार्यकाल रहा है, ठीक है, किसी भी देश के राष्ट्राध्यक्ष के रूप में। इससे पहले दुनिया में सबसे ज्यादा लंबा कार्यकाल का रिकॉर्ड दोस्तों लुई चौदहवें के नाम है, लुई लुइस चौदहवें के नाम है, लुई द फोर्टीन, इनके नाम है सबसे लंबा कार्यकाल का, जो कि बहत्तर पॉइंट समथिंग डेज के लिए था। तो 70 साल तक का इनका रहा है इतिहास। 70 साल तक के कार्यकाल के बाद अब इनका निधन हो गया है। दोस्तों, कोई ब्रिटेन की महारानी हो या ब्रिटेन का राजा हो, उसके अंतर्गत बहुत सारे देश आते हैं, यानी इन देशों के भी महाराज या रानी यही होंगी, ठीक है, यही होते हैं जो ब्रिटेन के होते हैं। कैसे? जैसा कि आप सबको पता है कि एक टाइम पर ब्रिटेन आधी से ज्यादा दुनिया पर कब्जा कर रखा था, उस पर शासन कर रहा था। तो ये प्रथा तभी से चली आ रही है दुनिया भर के तमाम देश। देखिए, आजादी सबको मिलती गई धीरे धीरे, उनमें से बहुत सारे देश अपने राष्ट्राध्यक्ष खुद से चुन लिए और कुछ देश अभी भी हैं जो फॉलो करते हैं ब्रिटेन की महारानी को, यानी अपने यहाँ वो सिस्टम चेंज नहीं किए। मतलब चुनाव के दौरान वो प्रधानमंत्री तो चुन लेते हैं, लेकिन राष्ट्रपति के रूप में या, या कहें कि राष्ट्राध्यक्ष के रूप में रानी को ही रखते हैं, महारानी को ही रखते हैं, ठीक है। और अब राजा बनेंगे तो फिर महाराज को ही रखेंगे, यानी ब्रिटेन का जो महाराज होगा वही को वो अपना भी राष्ट्राध्यक्ष मानेंगे। इन देशों में देखिए बहुत सारे देश हैं। इंडिया अगर बात करें, इंडिया जो है, इंडिया, इंडिया भी क्योंकि रहा था एक टाइम पर गुलाम, लेकिन इंडिया ने अपने संविधान में परिवर्तन किया और अपना राष्ट्राध्यक्ष राष्ट्रपति को चुना। लेकिन वहीं अगर ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया नहीं अभी बदला है। बहुत सारे देश धीरे-धीरे समय के साथ-साथ अपना जो राष्ट्राध्यक्ष है वो स्वयं का करना शुरू कर दिए। अभी के टाइम पर अगर बात करें तो अभी दोस्तों Antigua, Barbuda, Canada, Australia, Belize, Bahamas, Grenada, Jamaica, Saint Kitts, Papua New Guinea, New Zealand, Saint Lucia, Saint Vincent, Tuvalu, Solomon, ये सभी ये सभी जो देश हैं ये अपना राष्ट्राध्यक्ष अभी भी महारानी एलिजाबेथ को मानता है, मानते थे, माना करते थे और अब प्रिंस चार्ल्स को मानेंगे क्योंकि प्रिंस चार्ल्स ही अब आगे किंग बनने वाले हैं। ठीक है, इतना तो आपको समझ में आ गया कि अभी भी बहुत सारे देश अपने संविधान में परिवर्तन किए हैं और करने के बाद भी इनको अपना राष्ट्राध्यक्ष माना करते थे। कारण था कि एक टाइम पर ब्रिटेन का ही शासनकाल था। यहाँ पर सबसे बड़ा आपका सवाल उठेगा, आपने ये सुना होगा कि london bridge क्या है, operation london bridge ये क्या चीज है। आप कल से ये टर्म सुन रहे होंगे कि यह operation london bridge है क्या। एक्चुअली में दोस्तों ये कोडवर्ड डिसाइड किया गया था। अब ये कोडवर्ड जो था operation london bridge, इसके तहत ये था कि अगर लंदन में इनका निधन होता है, अगर ब्रिटेन में इनका निधन होता है दोस्तों, तो फिर देखिए, या अगर ब्रिटेन में इनका निधन होता है तो फिर इसे operation london bridge कहा जाएगा, ठीक है। और वहीं पर अगर वहां का जो सचिव होगा, जो महारानी का जो सचिव होगा, उसको पीएम को बताना होगा कि महारानी एलिजाबेथ जी अब नहीं रही हैं, तो फिर वो क्या कहेगा, वो कहेगा london bridge हैज डाउन, ठीक है। तो ये कहकर संदेश देगा। तो अभी आपने देखा रिसेंटली ब्रिटेन में नई प्राइम मिनिस्टर भी बनी हुई है लिज ट्रस, तो लिज ट्रस को इन्होंने संदेशा दिया, ठीक है ना। तो मोस्ट प्रोबेबली यही कहा होगा क्योंकि ये यहाँ का कोड वर्ड था। देखिए एक चीज और, ब्रिटेन में अगर होता तो operation london bridge कहा जाएगा। अगर यही चीजें, अगर मान लीजिए इनका डेथ जो है अगर होता है स्कॉटलैंड में, तो स्कॉटलैंड में कोड नेम क्या है, ऑपरेशन यूनिकॉर्न, ठीक है। तो ये पहले से ही डिसाइड था और ये चीजें प्रकाशित हो चुकी थी गार्जियंस में 2017 में ही कि अगर मान लीजिए ब्रिटेन में निधन होता है तो फिर operation london bridge के तहत इनको दफनाया जाएगा, इनकी अंतिम प्रक्रिया करी जाएगी। और अगर स्कॉटलैंड में होता है तो ऑपरेशन यूनिकॉर्न के तहत किया जाएगा। ये पहले से ही प्री डिसाइडेड था और कोड वर्ड वो भी था कि कैसे कैसे डिनोट करना है, कैसे बताना है कि अब एलिजाबेथ नहीं है। ओके, इसके बाद अगर बात करें कि ब्रिटेन में महारानी एलिजाबेथ के जाने के बाद क्या-क्या चेंजेस आएंगे, तो यहाँ पर बहुत सारे परिवर्तन देखने को मिलेंगे। कारण यह है कि ये 70 सालों से थी सत्ता में, तो उस टाइम पर करेंसी में भी इनकी फोटो, राष्ट्रगान में क्वीन के लिए प्रार्थना करना, ठीक है, स्टाम्प पेपर्स, बहुत सारी जगहों पर दोस्तों जहां जहां पर क्वीन था, क्वीन था वहां पर किंग किया जाएगा, जहां एलिजाबेथ का नाम फोटो थी उसको अब चार्ल्स के नाम किया जाएगा। चार्ल्स तीसरे जो हैं, चार्ल्स द थर्ड, ये बनने वाले हैं ब्रिटेन के नए किंग। अब ये सारी चीज 70 सालों से नहीं चेंज हुई थी, लेकिन अब चेंज होगी। यहाँ पर आप देख पाओगे flags and standard across the UK, UK में फ्लैग्स और स्टैंडर्ड्स जो भी हैं और चीजें वो बदली जाएंगी, जैसे कि क्वींस कलर्स में अब परिवर्तन किया जाएगा, इसे किंग्स कलर्स किया जा सकता है, ठीक है, ब्रिटिश मिलिट्री फ्लाइज है। इसके अलावा दोस्तों नेशनल एंथम में भी परिवर्तन होगा। नेशनल एंथम जो था God save our gracious queen था, अब वो God save our gracious king होगा, ठीक है? God save our gracious king मतलब यहाँ पर नेशनल एंथम में लोग अपने राजा या अपने रानी की सुरक्षा के लिए प्रार्थना करते हैं, ठीक है ना? हम लोग क्या कहते हैं, जनगण मन अधिनायक जय, हम लोग अपने पूरे पूरे देश की सुरक्षा के बारे में बात करते हैं, यहाँ पर ये लोग अपने राजा अपने रानी के बारे में नेशनल एंथम में कहते हैं। फिलहाल जो भी है, इसके अलावा currency of UK, United Kingdom के करेंसी में भी चेंजेस देखने को मिल सकते हैं। United Kingdom की करेंसी में दोस्तों जो एलिजाबेथ की तस्वीर लगी है, क्वीन एलिजाबेथ की, हो सकता है वहां पर दोस्तों king charles का रहे, या फिर हो सकता है king charles आए और कहें कि नहीं नहीं हम अपनी माता को ही कंटिन्यू करना चाहते हैं, सिक्के में उन्हीं की फोटो रहेगी, उन्हीं की तस्वीर रहेगी, ये भी हो सकता है, ठीक है। मतलब यहाँ पर सिर्फ परसेप्शन दिखाया जा रहा है, अपने अपने तरीके से लोग प्रिडिक्शन कर रहे हैं क्या क्या चेंजेस हो सकते हैं। अब ये डिपेंड करेगा वहां के सरकार पर, वहां के राजा पर डिपेंड करेगा क्या चीजें वो चेंज करना चाहते हैं, क्या चीजें नहीं चेंज करना चाहते हैं। चार्ल्स के महाराजा बनने के बाद दोस्तों प्रार्थना के शब्दों, पोस्ट बॉक्स, रॉयल आर्म की बनावट, रॉयल वारंट और स्टाम्प में भी बदलाव देखे जाएंगे, ठीक है ना। तो ये सारे परिवर्तन होने वाले हैं। अब बात आती है, अब आपने king charles को तो जान लिया है कि अब ये जो चार्ल्स हैं यही बनेंगे। देखिए ये जो चार्ल्स है ना, ये इनके बेटे हैं। अब ये चार्ल्स तृतीय हैं, यहाँ पर लोग नाम बदलते नहीं है, नाम वही रखते हैं, उसे में द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ, पंचम करते रहते हैं, ठीक है ना, नाम इनको नया नहीं मिलता है। तो ये चार्ल्स तृतीय होंगे नए नए वहां के किंग, ठीक है, कहाँ के, ब्रिटेन, United Kingdom और भी जो देश मैंने शुरुआत में दिखाए वहां के। ये इनकी फैमिली है, क्वीन एलिजाबेथ है, काफी पुरानी तस्वीर है, इनकी फैमिली है। इनकी फैमिली स्ट्रक्चर को समझते हैं, इनके एक दो पीढ़ी आगे पीछे जाते हैं और एक दो पीढ़ी नीचे तक जाएंगे। देखिए सबसे पहले किंग जॉर्ज फाइव के बारे में बात करेंगे। 1936 में इनका निधन हुआ, यहाँ पर आपको दिख नहीं रहा होगा उतना क्लियरली, लेकिन मैं बोल दे रहा हूं। इन्होंने मैरी ऑफ टेक्स से शादी करी, उन्नीस सौ तिरपन में जिनका निधन हुआ। इसके बाद किंग जॉर्ज सिक्स आए। किंग जॉर्ज द सिक्स जो हैं ये दोस्तों उन्नीस सौ बावन में इनका निधन हुआ। ये एलिजाबेथ से शादी किए थे। अब एलिजाबेथ जो हैं, जो कि क्वीन एलिजाबेथ द्वितीय की मदर थी, ठीक है ना, यानी इनकी बेटी हुई क्वीन एलिजाबेथ द्वितीय, और इनका इनकी इनका विवाह हुआ प्रिंस फिलिप से। प्रिंस फिलिप आपको पता होगा अभी 2021 में इनका निधन हुआ, पिछले साल अभी इनका निधन हुआ था प्रिंस फिलिप का, लेकिन क्वीन एलिजाबेथ को ही महारानी बना दिया गया था, क्वीन एलिजाबेथ द्वितीय को, ठीक है, ये एलिजाबेथ की बेटी थी। अब इनके देखिए कितने बच्चे, इनके बच्चे हुए प्रिंस चार्ल्स जो सबसे बड़े बेटे हुए, फिर प्रिंसेस एने, प्रिंस एंड्रयू और प्रिंस एडवर्ड। ये Prince Edward, Prince Andrew, Princess Anne, ये तीनों को नहीं बनाया गया, बड़े बेटे को बनाया गया प्रिंस, ठीक है ना। बड़ा बेटा जो प्रिंस, जो राजकुमार घोषित किया गया, ठीक है ना, यानी कि अगला उत्तराधिकारी घोषित किया गया। बाकी तो सभी के नाम तो प्रिंस लिखा जाएगा, लेकिन अगला उत्तराधिकारी बड़े बेटे को ही सौंपा गया। अब ये जो बड़े बेटे हुए हैं ना, तो इनके बाद इनकी ही पीढ़ी कंटिन्यू करेगी, ये वाली पीढ़ी कंटिन्यू नहीं करेगी। ध्यान से समझिएगा इसको, यानी क्वीन एलिजाबेथ द्वितीय के बाद प्रिंस चार्ल्स बनेंगे राजा, ठीक है, जो कि अब बन गएंगे, बन जाएंगे। अब प्रिंस चार्ल्स के बारे में अगर बात करें तो इनकी शादी हुई थी पहले डायना से, ठीक है, डायना से शादी हुई थी, लेकिन डायना जो है एक कार एक्सीडेंट में मारी गई, ठीक है। इसके बाद ये दूसरी शादी करते हैं कैमिला से। अब यहां से बढ़ते हुए आप देखोगे कि प्रिंस चार्ल्स के दो बेटे हुए, एक प्रिंस विलियम्स और एक प्रिंस हैरी। प्रिंस हैरी के बारे में अभी हम लोग आगे बात करेंगे। प्रिंस विलियम्स को इन्होंने अपना अगला उत्तराधिकारी बनाया। अब देखो प्रिंस विलियम्स ने अपनी शादी किससे की? कैथरीन से। और इनके जो बेटे हुए इसमें जो बड़े हैं प्रिंस जॉर्ज, अब फिर से जॉर्ज शुरू हो गए, यहाँ पर जॉर्ज फाइव तक पर आप पढ़े थे ना, देखिए फिर से जॉर्ज आ गए, यानी कि प्रिंस चार्ल्स के बाद प्रिंस विलियम्स बनेंगे और उसके बाद प्रिंस जॉर्ज बन जाएंगे अगले किंग ऑफ ब्रिटेन। ओके, अब देखो बात आती है कि इधर वाले क्यों नहीं, तो यहाँ पर तो शुरुआत मैंने आपको बता दिया क्योंकि बड़े बेटों को प्रेफर किया जाता तो वो प्रिंस हैरी, प्रिंस हैरी आपको एक नाम दिख रहा होगा, इन्होंने देखिए एक कंडीशन, कई सारी कंडीशंस हैं यहाँ पर, यही नहीं है सिर्फ बड़े बेटे को, कंडीशंस और भी हैं। कंडीशन ये है कि अगर आप किसी विधवा से शादी करते हैं, ठीक है, तब भी नहीं होगा, तब भी आपको राजशाही नहीं माना जाएगा। दूसरा, अगर आप राजशाही परिवार को छोड़ देते हैं, कहीं और जाकर के खुद बसने लगते हैं, तब भी आपको नहीं किया जाएगा, ठीक है। अगर आप ऐसा करते हैं, चुनाव लड़ जाते हैं, ठीक है, क्योंकि चुनाव लड़ना ये सब इसके लिए नहीं बना है, चुनाव कोई राजशाही परिवार से नहीं खड़ा हो सकता है, उसको इस सब चीजों से दूर रखा गया है जो राजशाही परिवार का होगा। आपको पता होगा मेघन अभी कुछ दिन पहले, आ, कुछ दिन क्या कुछ वर्ष कह लें, कुछ दिन कुछ वर्ष पहले प्रिंस हैरी और मेघन ने जब शादी करी, इससे ये लोग नाखुश थे, खास करके एलिजाबेथ द्वितीय, और फिर ये दोनों राजशाही परिवार भी छोड़ दिए, जाकर के कनाडा साइड में बस गए वहां पर। तो अब एक प्रकार से ये राजशाही परिवार छोड़ दिए, ठीक है, तो ये भी इसके नहीं रहेंगे, इसके अब खानदान का हिस्सा नहीं रहेंगे। तो अब ये सीरियल क्रम ऐसे ऐसे कुछ चल रहा है, ठीक है। देखिए ये फैमिली है इनकी एलिजाबेथ द्वितीय की, और अब ये प्रिंस चार्ल्स तृतीय जो हैं ये बन जाएंगे king charles तृतीय, ठीक है, क्या बनेंगे? king charles तृतीय। देख लीजिए खूबसूरत तस्वीरें हैं इनकी, और ये एलिजाबेथ द्वितीय थी और इनका अब निधन हो गया है। यहां पर निधन होने के बाद ब्रिटेन में दोस्तों 12 दिनों का राष्ट्रीय शोक घोषित किया गया है, लेकिन भारत में एक दिन का राष्ट्रीय शोक घोषित किया गया है। इनके अंतिम संस्कार की प्रक्रिया भी थोड़ा सा लंबी है। वहां के रूल, वहां के नियम के अकॉर्डिंग 10 दिनों तक, 10 दिनों के बाद इनको दोस्तों, 10 दिनों के बाद इनका अंतिम संस्कार कंप्लीट होगा, यानी 10 दिनों तक इनका प्रोसेस चलता रहेगा अंतिम संस्कार का, और 10 दिनों के बाद पूरा होगा। 10 दिनों तक बॉडी ऐसे रहेगी, उसके बाद बॉडी को दफनाया जाएगा। तो ये वहां का नियम है। फिलहाल क्वीन एलिजाबेथ द्वितीय के बारे में मैंने आपको इन्फॉर्मेटिव जो जरूरी है वो जानकारी देने की कोशिश करी। वीडियो आपको कैसी लगी है आप लोग कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। अगर पसंद आई है तो लाइक और शेयर करिए, और ऐसी और वीडियोस पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।